आराध्य देव के श्री चरणों में सत सत नमन। मैं अभिनंदन गादिया सूरत से JAIN HINDIaudiobooks में आपका स्वागत करता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको चैनल के नोटिफिकेशन और अपडेट रेगुलर मिलते रहें।
JAIN HINDIaudiobooks में आपका स्वागत है। यात्रा एक अकिंचन की, संघीय व्यवस्था का दायित्व। संगठन के दो पक्ष हैं, पहला अनुशासन व्यवस्था, दूसरा साधना। आचार्य भिक्षु ने अनुशासन के छह उद्देश्य बतलाए, उनमें एक है व्यवस्था। तेरा पंथ के आचार्यों ने संघीय व्यवस्था को बहुत महत्व दिया। वह इसलिए प्रासंगिक है कि व्यवस्था शून्य संगठन में साधना का विकास नहीं हो सकता। तेरापंथ धर्म संघ का नेतृत्व आचार्य करते हैं, व्यवस्था संचालन का दायित्व भी उन्हीं के कंधों पर होता है। मैंने अष्टम आचार्य पूज्य कालूगणी को देखा, उनके व्यवस्था कौशल से धर्म संघ का बहुत विकास हुआ। आचार्य तुलसी के साथ मैंने लंबे समय तक जीवन जिया। उनकी कल्पनाशीलता, दूरदर्शी चिंतन और दृष्टिकोण ने व्यवस्था को अनेक नए आयाम दिए। मैं मुनि जीवन के पंद्रह वर्ष तक केवल अपने अध्ययन में रहा। उसके बाद मैं संघीय व्यवस्था से जुड़ा। माला का पहला मन का विक्रम संवत 2003 राजगढ़ में चातुर्मासिक प्रवास। आचार्यवर ने मुझे बुलाकर कहा, मर्यादाओं का संकलन करना। आचार्य भिक्षु से लेकर आज तक आचार्यों ने जिन मर्यादाओं का विधान किया है वे एक जगह पर संकलित नहीं हैं, उनका संकलन आवश्यक है। मैं आचार्यवर की सन्निधि में उपस्थित हुआ। संकलन का कार्य चालू हो गया। संघीय कार्यों में प्रवृत्त होने का यह पहला अवसर था। चिंता और चिंतन। विक्रम संवत 2004 आचार्य फतेहपुर में विराज रहे थे। रात्रि का समय प्रतिक्रमण के पश्चात मैं आचार्यवर की सन्निधि में गया। मैंने प्रार्थना की, मैं एक समस्या के बारे में आचार्यवर से निवेदन करना चाहता हूँ। आचार्यवर ने आश्चर्य भर, आश्चर्य भरी दृष्टि से मेरे सामने देखा और कहा, क्या कहना चाहते हो? मैं आचार्यवर की सन्निधि में ही रहता और बातचीत का प्रसंग भी आता, किंतु किसी समस्या को लेकर उपस्थित होने का यह पहला ही अवसर था। उन क्षणों में साहस और भय दोनों अपना अपना काम कर रहे थे। आचार्यवर ने मेरे द्वारा प्रस्तुत समस्या को सुना और एकदम गंभीर हो गए। समस्या की बात उनके सामने नहीं आ रही थी। संभवतः यह कल्पना भी नहीं थी कि मैं उनके सामने इस कल्पना को प्रस्तुत करूंगा।
मैं भी नहीं चाहता था कि आचार्यवर के सामने चिंतनीय समस्या प्रस्तुत कर उनके सामने तनाव की स्थिति उत्पन्न करूँ। मुझे लगा कि छोटे छोटे साधुओं की मनोदशा से मैं परिचित हूँ और उनकी मानसिक दशा को आचार्यवर तक पहुँचाना संघ हित में है। मैंने आचार्यवर के सामने कुछ उलझन भरी बातें रखी। उलझन की बात प्रिय नहीं होती, पर आचार्यवर महान थे। उन्होंने क्षणिक अप्रियता को गौण कर संघ के हित को सामने रखकर समस्या को सुलझा दिया। साज का दायित्व। हमारे धर्म संघ में व्यवस्था की प्रधानता है। दीक्षित होने के बाद साधु साध्वी का जीवन क्रम व्यवस्था से प्रतिबद्ध होता है। दीक्षा के अंतर दीक्षित व्यक्ति समुच्चय की व्यवस्था में रहता है। उस अवस्था में वह आहार तथा समुच्चय के कार्यों की बारी से मुक्त रहता है। मैं दो वर्ष तक समुच्चय की व्यवस्था में रहा, उसके बाद मंत्री मुनि के साज की व्यवस्था में रहा। पूज्य कालूगणी के स्वर्गवास के पश्चात आचार्यवर ने मंत्री मुनि मगनलाल जी स्वामी को समुच्चय की व्यवस्था में प्रतिष्ठित कर दिया। उनके साज में विद्यमान साधुओं को तीन साज में विभक्त कर दिया। साज के अग्रणी थे मुनि चौथमल जी स्वामी, मुनि सुखलाल जी स्वामी और मुनि चंपालाल जी स्वामी। मुनि तुलसी की पाठशाला में पढ़ रहे साधुओं को आचार्यवर ने मुनि श्री चंपालाल जी के साज में नियुक्त किया। लगभग दस वर्ष हम उनके साज में रहे। विक्रम संवत 2004 रतनगढ़ चातुर्मास आचार्यवर ने मुनि चंपालाल जी स्वामी को समुच्चय की व्यवस्था में प्रतिष्ठित कर दिया। उनके साज में वर्तमान साधुओं को तीन साज में व्यवस्थित किया, मुनि नथमल जी, मुनि दुलीचंद जी और मुनि सागरमल जी। तेरापंथ धर्म संघ की व्यवस्था के अनुसार दायित्व का प्रथम सोपान है अग्रणी। विक्रम संवत 2001 में उस दायित्व को निभाने का अवसर मुझे मिला। साज का अग्रणी उसी के समकक्ष होता है, उसका दायित्व भी मुझ पर आ गया। मुझे इसका संतोष है कि मेरे साज में जितने साधु रहे वे सब संतुष्ट रहे और उनके चरण विकास की दिशा में आगे बढ़ते रहे। विचार प्रसार का दायित्व। कुछ दायित्व व्यवस्था से जुड़े होते हैं और कुछ विकास से। विक्रम संवत 2005 से विकास की नई दिशाओं के उद्घाटन का दायित्व भी मुझ पर आ गया। कुछ दायित्व आचार्यवर ने मुझे सौंपे और कुछ बिना सौंपे ही मैंने अपने ऊपर ओढ़ लिए। आचार्यवर के विचारों को हिंदी के माध्यम से प्रसारित करने का काम मैंने शुरू कर दिया। आचार्यवर ने मुझे दायित्व नहीं सौंपा, फिर भी उनका अनुग्रह बरसता रहा और सहज ही मैं तेरापंथ का प्रवक्ता बन गया।
संघीय व्यवस्था का साक्षात। विक्रम संवत 2019 उदयपुर के चातुर्मास समाप्ति के पश्चात मेवाड़ के छोटे छोटे गांवों की यात्रा। आचार्यवर का आत्मा में प्रवास। आत्मा छोटा गाँव है, पर उसने तेरापंथ के इतिहास में अपने स्वतंत्र पुष्ट खोले हैं। मुनि हेमराज जी आत्मा से दीक्षित हुए थे। पूज्य कालूगणी के समय उनका स्थान तत्वविद साधुओं में प्रथम था। मुझ पर भी उनकी असीम उपकार रहा। मध्यान्ह का समय आहार के पश्चात मैं गत दिवस वार्ता का निवेदन करने के लिए गुरुदेव की सन्निधि में गया और उपासना में बैठ गया। गुरुदेव ने कहा, इधर आओ, देखो। मैं निकट गया और आचार्यवर ने मेरे हाथ में एक पत्र थमा दिया। उसमें साधु साधुओं की व्यवस्था के संकेत लिखे हुए थे। मैंने उसे पढ़ा। आचार्यवर ने कहा, इतने दिन मैं संघीय व्यवस्था का कार्य अकेले करता रहा, आज पहली बार तुम्हें यह पत्र सौंप रहा हूँ। इसे देखो और व्यवस्था के बारे में चिंतन शुरू करो। इस निर्देश के बाद मैं संघीय व्यवस्था से पूर्ण रूप से जुड़ गया। संघ के विषय में हित चिंतन में बचपन से ही करता था, वह नैसर्गिक संस्कार अब प्रस्फुटित होने लगा। मर्यादा महोत्सव के दिनों में मैं व्यवस्था में पूर्ण रूपेण सहभागी रहा। इस संदर्भ में डायरी का उल्लेख माननीय है। विक्रम संवत उन्नीस सौ तिरानवे में पूज्य गुरुदेव कालूगणी का महाप्रयाण होने के बाद मैंने तेरापंथ धर्मसंघ का दायित्व संभाला। तब से विक्रम संवत 2019 तक साधु साध्वियों के सिंगाड़ों की व्यवस्था मैं अकेला ही करता था। शासन संचालक में, संचालन में मंत्री मुनि मगनलाल जी मेरे अनन्य सहयोगी थे, पर अंतरंग व्यवस्था में उन्होंने कभी रुचि नहीं ली। आत्मा गाँव में मैंने पहली बार उक्त कार्य में नया सहयोग लिया। कौन साधु किस सिंगाड़े के साथ ठीक बैठ सकता है, इस विषय में मुनि नथमल जी के विचार विमर्श किया। सचिंतन से मुझे कुछ हल्केपन का अनुभव हुआ। यह घटना माघ कृष्णा सप्तमी 17 जनवरी उन्नीस की है। मुनि नथमल जी उन दिनों ध्यान साधना पर विशेष बल दे रहे थे। वे लगातार दो दो घंटे ध्यान करते। उन्होंने बताया कि ध्यान से कई नए तथ्य सामने आने की संभावना है। कुछ वर्षों से साधु साध्वियों में भी अध्यात्म तथा योग साधना की ओर आकर्षण बढ़ रहा है। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, परम प्रसन्नता की बात है। व्यवस्था में सहभागिता। मर्यादा महोत्सव के समय आचार्य के सामने दो बड़े कार्य होते हैं। पहला साधु साध्वियों की व्यवस्था, दूसरा साधु साध्वियों के चातुर्मास की व्यवस्था। साधु साध्वियों की व्यवस्था में उनकी चित्त समाधि पर पूर्ण ध्यान दिया जाता है। उनकी वैयक्तिक और सामूहिक समस्या का समाधान और निराकरण किया जाता है।
प्रत्येक साधु और साध्वी अपनी समस्या आचार्यवर के सामने प्रस्तुत नहीं कर सकते, क्योंकि उनमें मानसिक संकोच होता है और आचार्य के इंगित और दृष्टिकोण को समझने में भी कठिनाई होती है। उनकी सेवा का लाभ मुझे मिला। वे मेरे सम्मुख हृदय खोलकर अपनी बात प्रस्तुत करते। मैं उनकी समस्या को आचार्यवर तक पहुंचा देता और उचित समाधान देने का प्रयत्न करता। आचार्यवर का विश्वास मुझे प्राप्त था, इसे मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ। मैं इसे भी अपना सौभाग्य मानता हूँ कि साधु साध्वियों का भी मुझ पर विश्वास है। विक्रम संवत 2020 का वर्ष मर्यादा महोत्सव की शताब्दी का वर्ष था। बालोतरा में उसका आयोजन किया गया। उस पर मुझे आचार्यवर की सन्निधि में बैठने का बहुत अवसर मिला। प्रथम वर्ष में केवल साधु साध्वियों की व्यवस्था के चिंतन में सहभागी रहा और शताब्दी वर्ष में चातुर्मासिक व्यवस्था के संबंध में भी मेरा चिंतन शुरू हो गया। सेवा की व्यवस्था का विस्तार। तेरापंथ धर्म संघ में वृद्ध रुग्ण साधु साध्वियों के लिए सेवा की एक समीचीन व्यवस्था है। आचार्य भिक्षु के समय से ही सेवा को बहुत महत्व दिया जाता रहा। जयाचार्य ने लाडनू में साध्वियों के स्थिरवास की व्यवस्था की। प्रतिवर्ष साध्वियों का एक सिंघाड़ा उनकी सेवा में नियोजित किया जाता था। व्यवस्था की समीक्षा करते समय एक चिंतन स्फुरित हु, स्फुरित हुआ। वृद्ध साध्वियों की संख्या बढ़ रही है, सेवा करने वालों की संख्या भी अधिक अपेक्षित है। इस चिंतन के बाद एक नई व्यवस्था दी गई। इससे पूर्व साधु और साध्वियों के सिंघाड़े को एक बार सेवा देने आवश्यक था। नई व्यवस्था के अनुसार प्रत्येक साधु साध्वी को दो बार सेवा करना अनिवार्य हो गया। इस व्यवस्था के अनुसार सेवा के दो नाम निर्धारित किए, पहला चर चाकरी और दूसरा स्थिर चाकरी। वक्तव्य। साध्वियों की शिक्षा गोष्ठी में। साध्वियों की शिक्षा गोष्ठी में भी मैंने पर्याप्त समय का नियोजन किया। मर्यादा महोत्सव के अवसर पर शिक्षा गोष्ठियों के तीन रूप बनते हैं। पहला, केवल साधुओं की गोष्ठी, दूसरा केवल साध्वियों की गोष्ठी, तीसरा साधु साध्वियों की संयुक्त गोष्ठी। मर्यादा महोत्सव के अवसर पर होने वाली शिक्षा गोष्ठियों में आचार्य ही शिक्षा प्रवचन करते हैं। विक्रम संवत 2005 के मर्यादा महोत्सव से मुझे भी उस गोष्ठी में भाग लेने का अवसर मिला। प्रारंभ में मैं साधु साध्वियों की गोष्ठी में अपने विचार व्यक्त करता। संघीय दायित्व के साथ जुड़ने के बाद केवल साध्वियों की गोष्ठी में भी मेरे वक्तव्य होते। मेरा मुख्य विषय रहता साधना का विकास, व्यवस्था के प्रति जागरूकता, सेवा और बौद्धिक विकास। प्रारंभ में यह चर्चा का विषय बना। आचार्यवर के ज्येष्ठ भ्राता सेवाभावी मुनिश्री चंपालाल जी ने आचार्यवर से निवेदन किया, केवल साध्वियों की गोष्ठी में आपका ही शिक्षा प्रवचन होना चाहिए।
उसमें मुनि नथमल का वक्तव्य होता है। वह कुछ मुनियों के लिए स्पर्धा का विषय बनता है। आचार्यवर ने मुनिश्री चंपालाल जी के निवेदन को ध्यान से सुना और संक्षिप्त उत्तर में कहा, उनका बोलना मुझे आवश्यक लगता है। विकास मेरा प्रमुख लक्ष्य था। मैं चाहता था कि अन्यत्र विहार करने वाले साधु साध्वियों में चिंतन, वक्तृत्व, लेखन, प्रस्तुति, वार्तालाप और पारस्परिक संबंध में विकास हो। स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता बढ़े और आहार के विषय में ज्ञान और संयम दोनों बढ़े। यह मेरी प्रबल भावना थी। मैं गोष्ठियों में इन विषयों की प्रमुख रूप से चर्चा करता था। इससे आचार्यवर प्रसन्न थे और साधु साध्वियाँ भी प्रसन्न थी। अतः मेरी अभिव्यक्ति के क्रम में कोई अवरोध नहीं आया। ओम अरहम।